Hello students, welcome to Easy Learn Academy. मैं संदीप मोदनवाल और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा क्लास टेंथ का chapter first A Letter To God, जो कि फर्स्ट फ्लाइट से है। इसके जो राइटर हैं वो जी एल फ्यूएंटिस हैं और आज मैं इस पूरे चैप्टर को लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Students, in this story it is told that what is belief, यानी विश्वास क्या है। Before you read this, a faith can move mountains, यानी लोगों का कहना है कि जो विश्वास है, दृढ़ निष्ठा है, यानी दृढ़ निष्ठा, वो क्या कर सकता है, पर्वत को भी हिला सकता है। But what should we put our faith in, लेकिन विश्वास कैसा होना चाहिए, किस तरह का होना चाहिए, वो डिपेंड करता है। This is the question this story delicately poses. Delicately का मतलब होता है कुशलतापूर्वक, पोजेस का मतलब होता है वर्णन किया गया है, यानी इस कहानी में इसी का क्या किया गया है, वर्णन किया गया है। Lencho is a farmer who writes a letter to God. Lencho एक किसान है जो भगवान को एक पत्र लिखता है। When its crops are ruined, ruin का मतलब होता है नष्ट हो जाना, जब उसकी फसलें नष्ट हो गई। Asking for a hundred pesos, pesos का मतलब यहाँ पे पैसे से है, जैसे हमारे, जैसे हमारे यहाँ रुपया चलता है, पैसा चलता है, सिक्का चलता है, वैसे ही वो क्या करता है, सौ रुपये यानी सौ पीजोस के लिए, हंड्रेड पीजोस के लिए वो भगवान से कहता है। Does Lencho's letter reach God, क्या लेंचो का जो लेटर है, पत्र है, भगवान तक पहुंचता है? Does God send him the money, क्या भगवान उसे पैसे भेजते हैं? Think what your answer to these questions would be. सोचिए आपका आंसर यहाँ पे क्या होना चाहिए, क्या होगा अगर आप इस क्वेश्चंस को आंसर करें तो। And guess how the story continues, और, अ, गेस कीजिए कि ये कहानी क्या हुई होगी before you begin to read it, पढ़ने से पहले। So let's continue the story. The house the only in the entire valley, वो मकान, इंटायर वैली का मतलब होता है पूरी घाटी में, मतलब इकलौता मकान था। Sat on the crest of a low hill, जो कि एक पहाड़ी की निचली पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। क्रेस्ट का मतलब होता है चोटी। From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. यहाँ से, इस ऊंचाई से नदियाँ और वो फसल का खेत देखा जा सकता है।
जो कि मकई के उस फूलों से भरा था जिनसे एक अच्छी फसल या पैदावार होने की भरोसा था। यानी जो लैंचो था उसको विश्वास था कि इस बार फसल अच्छी होगी। मैंने अपने पुरानी सम, जो समरी बताया था पिछले वीडियो में, तो अब इसमें कहानी को कंटिन्यू कर रहे हैं one by one. The only thing the earth needed was a downpour or at least a shower. जिस चीज़ की ज़रूरत थी वो क्या था? तो एक बारिश। डाउनपोर का मतलब होता है भारी बारिश, या कम से कम एक अच्छी बौछार, यानी ड्रिडलिंग हो जाए, बूंदाबांदी हो जाए, थोड़ी सी बारिश हो जाए। Throughout the morning Lencho, who knew his field intimately, had done nothing else but see the sky towards the uh, north east. उस पूरी सुबह लैंचो, जो अपने खेतों से भली भांति परिचित था, उसने उत्तर पूर्व के आकाश को देखने के अतिरिक्त और कोई काम नहीं किया। यानी लैंचो उस दिन आकाश की तरफ देखने के अतिरिक्त कोई और कार्य नहीं किया, टकटकी लगाए बैठा रहा। Now we are really going to get some water. Woman, वो उस महिला से कहता है जो उसकी वाइफ थी, यानी कि अब हमें सचमुच पानी मिलने ही वाला है। The woman who was preparing supper, supper का मतलब होता है शाम का भोजन कह सकते हैं, वैसे तो शाम का नाश्ता इसको कहा जाता है, रात के भोजन को डिनर कहते हैं। तो वो बना रही थी। रिप्लाइड यस गुड विलिंग, हाँ आशा तो यही है कि अच्छी बारिश हो आज, यदि ईश्वर की इच्छा हुई तो। The older boys were working in the field while the smaller ones were playing near the house until the woman called to them all, come for dinner. जो बड़े लड़के थे वो खेतों में काम कर रहे थे और जो छोटे थे वो घर के नज़दीक खेल रहे थे। भोजन के दौरान ही जैसा लैंचो ने किया कि वो कह रही है कि डिनर तैयार है, सबको बुला रही है, इस तरह से कहकर अपने बच्चों को। It was during the meal that just as Lencho had predicted, big drops of rain began to fall. भोजन के दौरान ही जैसा लैंचो ने भविष्यवाणी, प्रिडिक्शन का मतलब होता है भविष्यवाणी, की थी, वर्षा की बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगी।
In the north east huge mountains of clouds could be seen approaching, यानी उत्तर पूर्व दिशा में बड़े बड़े पहाड़ जैसे बादल आते दिखाई दिए। The air was fresh and sweet, जो हवा था वो बहुत ही स्वच्छ और मधुर था। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. और जो आदमी है लेंचो, वो बाहर गया और किसी और काम के लिए नहीं बल्कि सिर्फ इसलिए ताकि वो अपनी बॉडी पर गिरती हुई जो वर्षा के ड्रॉप्स हैं यानी जो बूंदे हैं उसको इंजॉय कर सके, उसका आनंद अनुभव कर सके। And when he returned he exclaimed, these are not rain drops falling from the sky. ये वर्षा की बूंदें नहीं हैं जो आकाश से गिर रही हैं। They are now coins, ये सिक्के हैं। The big drops are ten cent, जो बड़े ड्रॉप्स हैं वो टेन सेंट हैं। And the little ones are fives, और जो छोटे छोटे वर्षा की बूंदें हैं वो हैं पाँच पाँच के सिक्के। With a satisfied expression, he regarded the field of uh, ripe corn with its flowers, draped in a curtain of rain. संतोषपूर्ण भाव यानी सेटिस्फाई एक्सप्रेशन का मतलब होता है एक संतोषपूर्ण भाव सहित उसने पकी मकई के खेत को देखा जो फूलों से भरा था और वर्षा की चादर से ढका था। But suddenly a strong wind began to blow, लेकिन अचानक से तेज हवा बहने लगी। And along with the rain very large hail stones, hail hail stones का मतलब होता है जो बर्फ के आइस के जो टुकड़े जो बढ़ते हैं आसमान से उसको बोलते हैं ओले, जिसको बोलते हैं। बिगन टू फॉल यानी और बहुत तेज़ी से ओले गिरने लगे। This truly did resemble new silver coins, इसको देखने पर ऐसा लग रहा है जैसे चांदी के नए सिक्के हों। And the boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearls. अब वर्षा में भीगने हुए लड़कों ने उन बर्फीले सिक्कों को उठाने, यानी जैसे आप देखते हो कि जब यहाँ पे ओले पड़ते हैं तो किस तरह से छोटे बच्चे उसको उठाने के लिए बाहर की तरफ जाते हैं, वैसे ही जो बच्चे थे वो उसको उठाने के लिए बाहर भागे। It is really getting bad now, अब जो मौसम था वो बहुत ही ख़राब हो रहा था। एक्सक्लेम द मैन, उस व्यक्ति ने कहा, मतलब दुखी होकर बेचारा। I hope it pauses quickly, यानी बहुत जल्द ही मुझे आशा है कि यह शीघ्र ही समाप्त हो जाएगा। But it did not pause quickly. For an hour the hail rained on the house, यह शीघ्र ही समाप्त नहीं हुआ, करीब एक घंटे तक ओले बरसते रहे घर पर।
The garden, the hillside, the cornfield on the whole valley, यानी ये जो ओले थे बाग में, पहाड़ी के ढलान पर, मकई के खेतों में और पूरी घाटी पर बरसते रहे। And the field was white as if covered with salt, और जो खेत था वो सफ़ेद हो गया मानो नमक से ढक गया हो। And not a leaf remained on the trees, पेड़ों पर एक भी पत्ता नहीं रहा। The flowers, the corn was totally destroyed, यानी जो मकई थे पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुके थे। The flowers were gone, उसके जो फूल लगे हुए थे वो भी गायब हो चुके थे, यानी नष्ट हो चुके थे। फ्रॉम the plants, उस पेड़ से। Lencho soul was filled with sadness, Lencho का जो दिल था, जो आत्मा थी, वो दुख से भर गया। When the storm had passed, और जब स्टॉर्म यानी ये तूफान रुका, he stood in the middle of the field, वह खेतों के बीचों बीच खड़ा हो गया। And said to his sons, और अपने बेटों से कहा, a plague of locust would have left more than this, एक टिड्डी दल भी, लोकस्ट का मतलब होता है, प्लेग ऑफ लोकस्ट का मतलब होता है एक टिड्डी दल भी इससे कहीं ज़्यादा छोड़ जाता। यानी कह रहा है कि यदि ओले पड़ने की बजाय टिड्डियों ने हमला कर दिया होता इस खेत पर तो शायद कुछ बच जाता भी, यानी ओले से कुछ भी नहीं बचा। Um, the hail has left nothing, इस ओले ने कुछ नहीं छोड़ा। This year we we have no corn, that night was a sorrowful one, all our work for nothing, there is no one who can help us, we will all go hungry this year. अब देखिए कह रहा है इस वर्ष हमारे पास मकई बिल्कुल नहीं होगी। वह एक दुख भरी रात थी, हमारा सारा कार्य बेकार गया, कोई नहीं है जो हमारी सहायता कर सके। इस वर्ष हम भूख स-, हम भूख से मर जाएंगे, यानी इस वर्ष हम सब भूखे रहेंगे। But in the heart of all who lived in the solitary house, solitary का मतलब अकेले घर में, in the middle of the valley, उस, अ, वैली का मतलब उस खाड़ी, उस पर्वत के बीचों बीच, there was a single hope, help from God, यानी एकमात्र आशा उनकी किसकी थी? भगवान की थी। जो घाटे के बीच बने उस सुनसान घर में रहते थे, एकमात्र आशा किसकी थी? ईश्वर की थी। Don't be so upset, even though this seems like a lot-, a total loss. Remember, no one dies of hunger. इतना दुखी या परेशान मत हो, यद्यपि ऐसा लगता है कि हम सब कि सब नष्ट हो गया है, पर याद रखो भूख से कोई नहीं मरता। All thought the, uh, that's what they say, वे तो वही कहते हैं। Even though this seems, sorry, uh, no one dies of hunger, भूख से कोई नहीं मरता।
All through the night Lencho thought only of his one hope, the help of God. पूरी रात वो सिर्फ यही सोचता रहा कि अब सिर्फ भगवान ही उसकी सहायता कर सकते हैं। Whose eyes, as he had been instructed, see everything, even what is deep in one's conscience. यहाँ पे देखिए जो लेंचो है पूरी रात आशा के संबंध में सोचता रहा कि ईश्वर जिनकी आँखें, जैसा कि उसे बताया गया या सिखाया गया हो, इंस्ट्रक्शन का मतलब होता है, इंस्ट्रक्ट का मतलब सिखाया गया कि भगवान की आँखें सब कुछ देखती हैं, उनकी जो आँखें हैं वो सब कुछ देखती हैं, यहाँ तक कि वह भी जो मनुष्य के अंतर मन में चल रहा होता है, यानी मनुष्य के जो हृदय में चल रहा है, वो क्या सोच रहा है, क्या देख रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो सारी बातें भगवान से नहीं छिपता। तो को कॉन्शियंस का मतलब होता है अंतर्मन, यानी वो यही कह रहा है। Lencho was an ox of a man working like an animal in the field, but still he knew how to write. Lencho एक मेहनती इंसान था, वह खेतों में जानवरों की तरह काम करता था, पशु की तरह, परंतु फिर भी उसे लिखना आता था। एंड द फॉलोइंग संडे, यानी जो आने वाला संडे था, at daybreak he began to write a letter which he himself would carry to town and place in the mail. उसने एक पत्र लिखा और uh, रविवार के दिन, यानी uh, जब उसने पत्र लिखा जिसे वो खुद शहर ले जाकर डाक में डालने वाला था, तो जो कुछ वो लिख रहा था, means it was nothing less than a letter to God, यानी जो वह लिख रहा था वह वह था खुद ईश्वर के लिए पत्र। भगवान उसे ने उसने लिखा, God he wrote, if you don't help me, यदि आप मेरी सहायता नहीं करते हैं, my family and I will go hungry this year, इस साल मैं और मेरे परिवार भूखे रह जाएँगे। I need a hundred pose pesos in order to sow my field again, यानी इस टाइम हमें क्या ज़रूरत है, फिर से सौ पोजेस की ज़रूरत है ताकि मैं अपना जो खेत है फिर से बो सकूं। And to live until the crop comes because the hailstorm, यानी नई फसल आने तक जीने के लिए कम से कम उसको 100 पैसों की ज़रूरत है, क्योंकि ओलो ने उसके जो क्रॉप से आप जानते हैं कि नष्ट कर दिए थे। He wrote to God on the envelope, उसने एनवलप, एनवलप का मतलब होता है लिफाफा, उसने लिफाफे पर क्या लिखा, ईश्वर के लिए एक पत्र। पुट द लेटर इनसाइड, और उसने उस लेटर को उसके अंदर डाला। एंड स्टिल ट्रबल, अभी भी वो थोड़ा दुख में है। Went to down at the post office, he placed a stamp on the letter and dropped it into the mail box. और डाकघर में उसने पत्र पर टिकट लगाया और उसे डाक वाले डिब्बे में डाल दिया।
One of the employee who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing uh, heartily and uh, showed him the letter to God. Never in his career as postman had he known that address. The postmaster, a fat, amiable. देखिए यहाँ पे amiable का मतलब होता है फ्रेंडली और एक खुशामदीन इंसान जो हमेशा खुश नजर आता हो। तो उसमें से जो एक एम्प्लॉई था, एक जो काम करने वाला था, who was a postman, जो कि पोस्टमैन था, and also helped at the post office, जो पोस्ट ऑफिस में uh, काम करता है, वेंट टू his boss, वो अपनी बॉस के पास गया हंसते हुए, heartily and showed him the letter to God, उसने लेटर को दिखाया जिसपे लिखा था letter to God. Never in his career, अपने इस करियर में एज ए पोस्टमैन उसने कभी भी इस तरह का एड्रेस नहीं देखा था। और जो पोस्टमास्टर था वो मोटा था और एक खुश रहने वाला इंसान था। आल्सो ब्रोक आउट लाफिंग, वो एकदम ठहाके मारकर हंसने लगा। But almost immediately he turn serious and tapping the letter on his desk, लेकिन अचानक हंसते हंसते वो रुक गया, वो सीरियस हो गया, वो भावुक हो गया और उस लेटर को उसने डेस्क पर रख दिया। कमेंटेड कहते हुए, what faith, क्या विश्वास है। I wish I had the faith of the man who wrote this letter, काश मेरी भी आस्था उस आदमी जैसी होती। Starting up a corresponds, correspondence with God, इसने तो ईश्वर के साथ ही पत्र व्यवहार शुरू कर दिया। सो, तो in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea. तो लेखक का ईश्वर में तो लेखक का ईश्वर में विश्वास न डगमगाने देने के लिए पोस्ट मास्टर को एक विचार सूझा। आंसर द लेटर, चलो इस लेटर का यानी इस पत्र का उत्तर देते हैं। But when he opened it, लेकिन जब उसने खोला, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill. जब उसने पत्र खोला तो स्पष्ट, एविडेंट का मतलब होता है स्पष्ट रूप से था कि उसका उत्तर देने के लिए उसे दया भाव, कागज और स्याही के अलावा कुछ भी चाहिए होगा। गुडविल का मतलब होता है दया भाव।
But he stuck <clears throat> he stuck to his resolution. Resolution का मतलब होता है निश्चय, लेकिन वो अपने निश्चय पर अडिग रहा। He asked for money from his employees. उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे। He himself gave part of his salary. वो अपने सैलरी का कुछ हिस्सा भी दिया। And several friends of his were obliged to give something for an act of charity. और जो उसके अन्य मित्र थे, चैरिटी का मतलब एक तरह से दान, दयालुता की वजह से, उस और उसके अन्य मित्रों को भी दयालुता के इस काम में कुछ देना पड़ा। उसके लिए यानी जो लैंचो था उसने जो डिमांड की थी उस लेटर के थ्रू गॉड से, उसकी बात। <clears throat> It was impossible for him to gather together the hundred pesos. उसके लिए ये बिल्कुल भी क्या था, कठिन था, मतलब इसलिए वह किसान को आधे थोड़ा आधे की भेज पाया, यानी सौ हंड्रेड पेसोस की मांग थी लेकिन वो उतना नहीं कर पाया और सिर्फ उसने क्या किया, आधे ही भेजे। देखिए यहाँ पे लिखा है so he was able to send the farmer only a little more than half, यानी आधे से मतलब थोड़ा सा ही ज़्यादा दे पाया था। He put the money in an envelope addressed to Lencho and uh, with a letter containing only a single word as a signature, God. और उसने क्या किया, उस लिफाफे में डाल दिया और उस पर साथ एक पत्र रख दिया जिस पर केवल एक ही शब्द लिखा था, वो क्या था, God. It was wait. The following Sunday Lencho came it bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. यानी uh, उस संडे को लैंचो कुछ पहले ही पहुंच गया या पूछने के लिए कि क्या उसके लिए कोई पत्र आया है। And it was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster, experiencing the contentment, uh, contentment of a man who has performed a good deed, looked on from his office. डाकिए ने खुद उसे पत्र दिया, जबकि पोस्ट मास्टर वैसा, यानी कंटेंटमेंट का मतलब है तो संतोष, वैसा संतोष जो एक अच्छा काम करने वाला व्यक्ति अनुभव करता है, करते हुए पोस्ट ऑफिस से देख रहे थे। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. Lencho को बिल्कुल भी सब आश्चर्य नहीं हुआ पैसे देखकर। एक्चुअली क्या था, वो गॉड में इतना बिलीव था, उसको लगा कि पैसे भगवान नहीं भेजा है। सच वॉज his confidence, ये उसका विश्वास था कि उसको बिल्कुल भी आश्चर्य नहीं हुआ कि भगवान ने पैसे भेजे हैं। बट he become angry, लेकिन उसको गुस्सा आ गया। When he counted the money, जब उसने पैसे गिना, क्योंकि पैसे तो कम थे।
God could not have made a mistake, भगवान भला कैसे गलती कैसे कर सकता है। Nor could he have denied Lencho what he had requested, ईश्वर गलती नहीं कर सकते। लेंचो ने जो उस, उस, आ, और ना ही वह लेंचो को जो उसने मांगा था देने से मना कर सकते हैं। Immediately Lencho went up the window to ask for paper and ink. तुरंत लेंचो क्या किया, कागज और स्याही मांगने के लिए खिड़की पर गया। On the public writing table he started to write, और uh, फिर पब्लिक के लिए रखी हुई मेज पर अपनी भौहों पर बल देते हुए उसने लिखना शुरू किया। क्या, विथ मच रिंकलिंग, जैसे हम कुछ सोचते हैं ना, भौहें टेढ़ी मेढ़ी करके एक्सप्रेशन देते हैं वैसे ही, of his brow caused by the effort he had to make to express his ideas. और उसने क्या किया, विचारों को व्यक्त करने के प्रयास में पड़ रहे थे, उसने लिखना शुरू कर दिया। When he finished, जब उसने ख़त्म किया, he went to the window to buy a stamp which he, uh, licked and then affixed to. जब वो ख़त्म कर लिया, लिखना समाप्त कर लिया, तो वो टिकट खरीदने के खिड़की पर गया, उसने अपनी जीभ से गीला किया और फिर the envelope with the, uh, blow of his fist, जैसा कि हम चिपकाने के बाद मुट्ठी मारते हैं वैसे वो क्या किया, गीला किया, फिर मुट्ठी से घूसा मारकर लिफाफे पर चिपका दिया। The moment the letter fell into the mail box the post master went to open it. और उसके बाद, अ, जैसे ही पात्र डाक के डिब्बे में गिरा, पोस्ट मास्टर उसे खोलने के लिए चल दिए। And it said, got of the money that I asked for, only 70 pesos reached me. सिर्फ मुझे, मैंने, अ, 100 पैसे के लिए कहा था, जबकि मुझे कितने मिले, 70 पैसे ही मेरे पास पहुँचे हैं। सेंड मी द रेस्ट, बाकी जो बचे हुए हैं वो भी मुझे भेज दीजिए। रेस्ट का मतलब बचे हुए। But since I need it very much, चूँकि इसकी मुझे बहुत ज़रूरत है, but don't send it to me through the mail, लेकिन इसको आप डाक द्वारा मत भेजना। देखिए, एक तो उन्होंने ही भेजा है, ऊपर से भगवान से कह रहा है कि इन्हें डाक द्वारा मत भेजना। Because the post office employees are a bunch of crooks, Lencho. लेकिन जो, अम, डाकघर के जो कर्मचारी हैं वो क्या है, बंच ऑफ क्रुक्स। क्रुक्स का मतलब होता है ठग, वो क्या है, ठग हैं। लेंचो, उसने लास्ट में लिखा Lencho. So my dear students, it was the story of A Letter to God. It was very interesting. Um, I hope you will like it. मुझे लगता है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। तो, uh, मैं अपने अगले वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अपलोड करूंगा। तो प्लीज़ अगर, uh, पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.